Hello everyone, welcome to Final Touch और मैं हूं Saroj Kundu. आज हम इस चैनल में अप्रैल 2020 की इंपॉर्टेंट Current Affairs को लेकर डिस्कस करेंगे और इस चैनल में आपको Current Affairs के ऊपर क्वेश्चन आंसर का भी वीडियो मिलेगा और उसके साथ साथ जो RRB NTPC and railway group D का एग्जाम होने वाला है उस एग्जाम का एग्जाम रिव्यू भी आपको इस चैनल में मिलेगा। तो जुड़े रहिए हमारे साथ। तो चलिए शुरू करते हैं April 2020 Part 2 को, merger of public sector bank 2020। तो चलिए देखते हैं कौन-कौन से पब्लिक सेक्टर बैंक को मर्ज किया गया है। Oriental Bank of Commerce and United Bank of India को मर्ज किया है पंजाब नेशनल बैंक के साथ और जो बड़े बैंक बने हैं वो है पंजाब नेशनल बैंक, इसको एंकर बैंक भी कहा जाता है। नेक्स्ट, सिंडिकेट बैंक को मर्ज किया गया है कनारा बैंक के साथ एंड इंडियन बैंक को मर्ज किया गया है इलाहाबाद बैंक के साथ। Next, Andhra bank and corporation bank को मर्ज किया गया है यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के साथ। नेक्स्ट कैटेगरी है ऑबिचुअरी। हाल ही में निधन हुआ है दो फेमस बॉलीवुड एक्टर की, इरफान खान एंड ऋषि कपूर। इरफान खान की पहला मूवी था सलाम बॉम्बे एंड ऋषि कपूर की पहला मूवी था मेरा नाम जोकर। नेक्स्ट कैटेगरी है रैंकिंग की। वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2020 में टॉप किया है नॉर्वे ने और इंडिया की रैंक है 142। फोर्ब्स बिलियनर लिस्ट में टॉप किया है जेफ बेजोस ने और मुकेश अंबानी का रैंक 21। मुकेश अंबानी जो इंडिया की रिचेस्ट पर्सन की लिस्ट में टॉप पर है। नेक्स्ट कैटेगरी है बुक्स। बैकस्टेज, इस बुक को लिखा है Montek Singh Ahluwalia. Next, how the onion got its layer, इस बुक को लिखा है सुधा मूर्ति। इस बुक को लिखा है सुधा मूर्ति ने। Third, Sayajirao Gaekwad the Maharaja of Baroda, इस बुक को लिखा है उमा बाला सुब्रमण्यम ने। Next, shuttling to the top, इस बुक को लिखा है भी कृष्णास्वामी ने। शटलिंग टू द टॉप ये पीवी सिंधु का बायोग्राफी है। And Sridevi the eternal screen goddess, इस बुक को लिखा है सत्यार्थ नायक ने।
नेक्स्ट कैटेगरी है एब्रीविएशन की। कोरोना वायरस के लिए गवर्नमेंट एफर्ट को और ज़्यादा बढ़ावा देने के लिए एक सिविल सर्विस एसोसिएशन बनाया गया है जिनका नाम है करुणा। करुणा का फुल फॉर्म है civil service association reach to support national disaster. Next operation shield जो कि लॉन्च किया गया है दिल्ली गवर्नमेंट के द्वारा और इस शील्ड का फुल फॉर्म है sealing, home quarantine, isolation and tracing, essential supply, local sanitization and door to door check. And next Yukti. Yukti का फुल फॉर्म है young India combating Covid with knowledge, technology and innovation. Next and last category important days. World autism awareness day मनाया जाता है सेकेंड अप्रैल को और इसका थीम है the transition to adulthood. Next world health day मनाया जाता है सेवेंथ अप्रैल को और इसका थीम है support nurses and midwives. Next world homeopathy day मनाया जाता है टेंथ अप्रैल को और इसका थीम है enhancing the scope of homeopathy in public health. Next national mother earth day मनाया जाता है ट्वेंटी सेकेंड अप्रैल को और इसका थीम है climate action. And world malaria day मनाया जाता है ट्वेंटी फिफ्थ अप्रैल को और इस बार इसका थीम है zero malaria starts with me. तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे और हेल्पफुल लगे तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ऐसे सारे महीने का Current Affairs आपको इस चैनल में मिलेगा और उसके साथ साथ Current Affairs के ऊपर क्वेश्चन आंसर का भी वीडियो आपको मिलेगा और इसके साथ साथ RRB NTPC and RRB group D का एग्जाम रिव्यू भी आपको इस चैनल में मिलेगा। तो जुड़े रहिए हमारे साथ। और इस वीडियो को लेकर आपको अगर कोई भी डाउट है या कोई क्वेश्चन है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।